अब देखिए अपने एक user control in ASP.NET में create करते हैं और उस controls को अपने चाहे हैं उतने form पे अपन उसको बना सकते हैं और यूज कर सकते हैं जैसे अपने कोई एक control में login form है अपने चाहे है और इसको धिफाइं कर लिया और जाहे है जितनी बार्न इसको वह उसको ऑन यूज कर सकते हैं तो जो user controls अपन kmल्टिपल पेर यूज कर सकते हैं तो user control बनाने देकिए हमारे पास तरीका क्या user controls देखिए एक्स्टेंशन क्या होता है इध्यान रखना एस्टेंशन क्या होता है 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 एस्टेंशन क्या होत से भी बना सकते हैं पर आज अपन देखेंगे तो नॉर्मल तरीके से यूजर कंट्रोल कैसे बनाते हैं तो एक प्रॉसेस अपन चलते हैं सबसे वाल एस्पी.net को उपन करते हैं ध्याद से देखेगा स्टेप्स को एस्पी.net में गए सलूशन एक्स्ट्रोरल में तो राइट क्लिक एड न्यू आइटम न्यू आइटम पर जाने के बाद अपने याप लेंगी यूजर कंट्रोल क्या लेंगी यूजर कंट्रोल इसकौर कर लेतने पाने गवार देखेगा वेवी उसर कंट्रोल अपने पास क्या आगया वेवीजर कंट्रोल अब इस पेज का कोई भी नाम आपको रखना जिसे हमने देदिया आपे लॉग इन्व चाहिए परता नंग क्या नाम देदिया हमें लॉर्ग इन लॉग ईन औरल रस, कैले निण लॉग इनड़र जाव हे और लोग इन डेम इसका नाम देदिया हम लॉग इन जह ड़ा कि लेंगे और यह झाए रकादउय क्रूरल चाहिए-पर cya लिसु कर लेंगे क्या कर लेंगे अपना पूरा login form design कर लेंगे, यह हमारे पास देखिया आ गया, इसमें भी पूरा हम उसी तरह से जैसे SPX page में करते हैं, वैसी हम इसमें भी उसी तरह से setting पूरी करेंगे, तो design view पर आपन उपन करते हैं इसका, और design view पर एक login form create कर लेते हैं, उस login form को माल लो अपन को 20 जगे चाहिए, तो अपन 20 जगे उसको use करेंगे, तो अपन यहाँ पर क्या करते हैं, एक login form create कर लेते हैं, तो table में जाके insert, ठीक है, और table add करा लेते हैं, जो भी आपको color बगारा लेना है, ठीक, उसकी आदिसका, border size, ठीक, border का को color बगारा लेना है, आपको red clear, background कोई color लेना है आपको, इस tab से हमने यहाँ पर, ok करके table को बना लेते हैं, अब इस table को upon क्या करते हैं, सबसे बहले इसको बना लेते हैं, table select किया, और इसकी position को absolute कर लेते हैं, position कैसी कर लेते हैं, ठीक है, अब अपने इसमें यहाँ पर design करते ह तूल बॉक्स में जाते हैं, तो अपने सबसे बहले एक बटन रख लेते हैं, बटन को नाम login, login लिखेंगे हैं यहाँ पर, उसके अदो लेवल, username, दूसरा यहाँ पर पासवर्ड, username और password, उसके अदा अपन यहाँ पर text box रखेंगे, क्या रखेंगे, text box 1, text box 2, text box 1, text box 2, clear, राइट क्लिक किया, insert, row, इसको merge किया है, यहाँ पर, राइट क्लिक, यहाँ पर एक heading देदेंगे, अपन, modify merge cell, ठीक, अब यहाँ पर एक अपन क्या रख लेते हैं, लेवल लख लेते हैं, क्या रखेंगे, लेवल, क्या रखेंगे, लेवल भी देना चाहँ, किसी भी देना चाहँ, तो अपन यहाँ पर, उसके बाद, इनको अपन थवदा सा format कर लेते हैं, राइट क्लिक, यहाँ पर यह पर पर पर्पर्टी में जाते हैं, टैक्स बॉक्स में, यहाँ देते हैं, यूजर, फॉन्ट, बोल्ड, साइज, अपने ले लिए जैसे, लार्ज, ठीक है, फोर कलर आपको जैसे लेना, इसका कुछ और, ठीक है, कोई और लेना हो तो अच्छा जो चंप के आपका, उसके आपने यहाँ पर कर दिया, राइट क्लिक प्रॉपर्टी, इसका भी आपने बोल्ड, साइज, इसका भी आपने क्या दिया, लार्ज, फोर कलर यहाँ से इसका क्या ले लिए अपने, ठीक, और टेक्स यहाँ ले दिया, आपने पास्वार्ट, ठीक है, उसके आदा आपने दूसरा लिए, राइट क्लिक या प्रॉपर्टी, टेक्स ब क्या कर देंगे चेंज कर देंगे टेक्स मोड इसको क्या बना देंगे अपन पासवर्ड क्या बना देंगे पासवर्ड क्या बना देंगे पासवर्ड क्या बना देंगे पासवर्ड अब बटन पर राइट क्लिक बटन पर क्या अपन बटन का नाम रख लिया अपने लॉग इ बाढ़र की बिंद रिड़न के तिक है स्थिके फॉन्ट ऑल्ड शाइज इसका वी है फॉन्टा भॉल्ड । क्लिक इस टैप से इसको अपने यहां से डिजाइन किया इसको अपने इसाब से हम जहां पर भी अपन रखना चाहां इसको यहां पर अपने इसाब से इसको क्लिक है उसकी अपने इसके इसको यहां पर अपन लॉडिक इसको रिजना उसको यहां पर यहां पर लॉडिल शचाहा तो इसको अधना लीवल दालने क्या डालने लेवल टूल वक्स लिया और यहां पर लेबल रिखने का रखिर लो कि आटीर प्रॉपर्टी विए यहां पर लिखे यूजर लोग इन इसको भी अपन चाहें तो अब्सुलूट ठीक है इसका फॉंट यहां से ले रहेते हैं अपन क्या टू और यहां से लार्ज और इसका जो फॉर कलर है वह भी क्या अपन इस टाइब से अपने यहां पर ठीक है इसको एक चाहँ चेक करके देख लिए थे हैं यह अपने पास पूरा लॉग इंट डिजाइन अब इस फॉर्म को अपन कितने भी फॉर्म पर चाहिए अब इसको अपन क्या करेंगे सिर्फ अब इसको हमें क्या करना पड़ेगा दूसरे फॉर्म पर रण कराना पड़ेगा हमने बताई यह आके लिए रण नहीं करता है तो शलूशन एक्सप्रोर में जाएंगे राइट क्लिक करेंगे यहां पर लेंगे एड निव आइटम निव आइटम यहां से ले लेंगे अप करना है तो अपने यहां पर क्या करेंगे स्लूशन एक्सप्रोर में जाएंगे और इस वाली यूजर कंट्रॉल को पकड़ के यहां पर छोड़ेगे यह देखिए हमारा यहां पर बन के आप अब देखिए यहां पर अब देखिए रण कराएंगे यहीं यह आंगे यह थितनी जगह चाहें उतनी जगह यूज कर सकते हैंहां लो आपने सपोस्पोस्ту लिया अपने कौ को हैंब पर और करेंगेंगे अपने यहां पर क्या कूए एक फॉर्म मारा इंट करा लिए तो अपन क्या करेंगी चायड आएंसे चायज़ कोड से अधाज लगए तो कसी भी form पर drag and drop कर तो इस टैब से हम क्या बना सकते हैं user control बना सकते हैं ऐसा control जिस control को आपको बार-वार जरूत पड़ती हैं हर पेज पड़ती है तो उसके लिए अपन क्या define करते हैं, user control बना लेकिन, क्या कहला था है, यह user control, अब देखें, यह पूरा एक control बन गया, आप अपने इसाब से इसमें coding करना चाहिए, कुछ भी करना चाहिए, जो चीज करना चाहिए, वो आप यहाँ पर अपने करके, यहाँ बना के रख सकते हैं, तो यह हमारा क्या क बना लाता है, user control, clear, अब देखें, कुछ students कह रहे हैं, सर, हमको problem आ रहे है, master page यह एक बार दुबहरा बता दीए, तो एक बार master page और देख लेते हैं, इसको solution close कर देते हैं, right click करते हैं, यहाँ से जाते है new website, ठीक, तो यहाँ पर एक बार फिल देने हैं, demo master page, demo master page, demo master page, ठीक master demo, master demo, ठीक है, तो सबसे पहले काम है, यहाँ पर क्या करते है, right click करते हैं, यहाँ भी page add कराते है, add new page, master page, page करते हैं, master, यहाँ पर add करा गया, इसका जो भी नाम आपको देना हो दे सकने हैं, हमने add करके, और master file का जो extension होता है, वो क्या होता है, master dot master, add कराया, यह हमारे पास master page आगया, ठीक है, यह देखे, इस type से हमारे पास आगया, अब इसका जिसे कोई color वगएर आपको लेना है, तो color यह आपको pink जो भी रखना है, यह आपका master page यहाँ, यह देखी color चेल देखे, अब हम यहाँ क्या करते है, heading लगा तो इससे पर बना रहा है, तो हमने यहाँ पर रूख एक center tag क्या देख, center tag, अभी सारी setting हम कहां कर रहा है, master page पे, center उसके बाद हमने इसके अंदर एक tag लगाया, h1, क्या लगाया, h1 heading के लिए, h1, यहाँ आप हमें देदिया, sadguru, आपको image भी लगा सकते, sadguru, off computer studies, यह आपने बना लिए यहाँ पर आगया होगा, यह आपके heading आ लिए, यह आपने master page अपना बना लिए, और भी कोई setting करनी master page की फो setting आप यहाँ सी कर सकते, अब देखी अब इसका फाइदा क्या होता है master page का, कि अगर हमने एक master page बना लिए, और जो यह setting title की setting की, जो color की setting की, आटोमेटिक जितने भी इसके content page बनाएंगे, आटोमेटिक सारे content page पर यह setting पहुंच जाएंगे, बस आपको क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना, add new item, new item में जाने के बाद, आप यहाँ पर क्या करना, इसका नाम देदिया, page one, क्या नाम देदिया, page one, अब यहाँ पर देखना है, आपको यहाँ पर करना, select master, क्या करना, select master page, यहनि इसका content page बनाना पड़ता है, इनि का child बनाना पड़ता है, जैसे आप लोगा MDA form बनाया था, इसमें child बनाती है, बैसी जो master page के अंदर जो page कुलते है, उनको अपन क्या बनाना, पर ता master page के content page, तो right click किया, यह देखिया, हमने इसका content page बना दिया, अब यहाँ पर आ गया, अब इसके देखिस में दो होते हैं, अगर header पर print कराना तो इस बाले टॉप पर जाएंगे, पूटर page में print कराना, पूटर तो यहाँ पर देखिया, तो अमने आप जैसे देखिया, h1 में, normal hiding, this is, this is page one, adding क्या देखिए, this is page one, क्या देखिए अपने करा लिएंगे, सारे page के skip हमना है, master page की content page, add page two, इसका नाम जैसे अपने देखिया, page two, page two, ठीक है, add इसको भी master page का, अमने क्या बना दिया, content page बना दिया, यहाँ पर अपने heading देखिया, suppose h1, this is page two, this is page two, clear, उसके अपने क्या किया, right click किया है, add new item, new item जाने का अपने page लिया, यहाँ पर दिया page three, क्या दिया page three, page three, ठीक है, इसको भी master page का क्या बना लिया, content page बना लिया, यहाँ पर, कोई भी control define कर सकते हो, toolbox, disabled text box, form, registration form, कुछ भी design कर सकते हो, हम यह एक simple आपको बता रहे है है, ठीक है, हमने यहाँ पर जैसे दे दिया, h1, h1, this is page three, this is page three, यह हमने तीन page आपके लेनी है, clear, अब आपन क्या चाहते है, कि जब master page run करें, तो master page में सारे page आपके आने चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो right click करना पड़ेगा, एक अपन यूज करते है, side map, क्या यूज करते है, navigation के लिए side map, तो add new item, side map में सारे page का हम वहाँ पी URL set कर देते हैं, तो यहाँ पर हम लेंगे side map, यह देखिए, यहाँ से आप, smile को add करा लिजी, यह देखिए, side map आगे, इसको आप add करा दीजी, navigation, यह आगे, अब जैसी यहाँ पर आगे, अपने सारे page का URL आप यहाँ define कर दीजी, जैसे हमने देखिए, पहला page, page1.asbx, title आप क्या चारते हैं, तो यहाँ आप जैसे हएल, जो आप इसे दर आपने यहाँ प्याहत है, page 2.asbx, आप यहाँ पर क्याहते है, पेज 2 ऐसे आए इसी तरह आपके पास क्या है पेज 3.aspx यहां पे पिर आप क्या चाहते हैं पेज 3 अगर आप और कुछ चाहते हैं और मैनुल जोड़ना चाहते हैं तो आप इसको कॉपी करके नीचे इसके एड पेस्ट करते जाए चितने चाहतने मैनुल यहां पे आने लग आप यहां पेज आपने इसके अंदर लिंक करा दिया आपन बास वापस मास्टर पेज पर जाते हैं अब देखें यह content holder है जो पेज खुलेंगे वो इस content holder के अंदर खुलेंगे तो आपन जाते हैं systematic ढंग से आये तो आपन यहां पे क्या कर लेते हैं टेवल इंसेट करा ले जो भी आप color लेना border का इसी के अंदर देखें खुलेंगे color दे दिया back color भी अगर इसको अलग से देना तो back color भी आप अलग से अपना दे सकते हैं यह देखे टेवल आ ठीक है इसको हम select करते हैं इस सेटिंग करने ही बढ़ती है आपको पूरी website जितनी भी attractive बनना चाहते है अब अपने रखा और इसको इसको इसके अंदर छोड़ दिया है तो आपने रखा और इसके अंदर छोड़ दिया है क्लियर और इदहर आपन क्या करते हैं? तूलब्स में जाते हैं तो अगान बग्स में जाते हैं जैते हैं नविगेशन你是 करते हैं, तो मैनू में गये और यहां से उठांके मैनू को रख दिया अब यहां भी चूज आइटम पूछेगा कहां से डेटा स्कॉपन ने किसका यूज किया साइड मैप का यूज किया अपने पास तरीका क्या होता है कि जो भी हमारे पास यहां होता है जो भी पेज़ कुलती है अपने साथ से आप चोटा बडा कर सकते हैं ऐसा मास्टर पेज कभी अकेले रण नहीं खरता हूं Master page को किसी page के साइट करनी पड़ती है, इसको add करना पड़ती है, तो right click करेंगे, et page एड कराएंगे, add, यहां से अपने एक page add करा लिए, क्या add करा लिए, एक page add करा लिए, page, और यहां से जो हमने select master page यहां से आटाना पड़ती है। Select Master Page को अटाना पड़ेगा, यह देखे हमारे पास नॉर्मल पेज आ गया, इन सारी चीजों को आपको delete कर देना, जो भी आपने लिया इनको delete मार देना, इसको भी delete मार देना, और यहाँ पे लेंगे master page, क्या लेंगे master page file equal to, जिस page को आपने master को नाम कहा दिया master, यह आपने बन क्लियर, अब आप solution experiment जो आपने लिया यह, default page, ठीक है, अब आप इसको right click करके, as a startup page बना, set as startup page, set हो गया, अब आप इसको run कराएगे, तो run कराएगे, तो master page में जो setting कियोगे, सारे page में वही settings आपकी automatic आ जाएगे, वही title यह देखिए, आपके पास आ रहा है, अब किया, देखिए, page 1 वही पर खुलेगा, जो हमने पर कंटे, page 2 पर click किया, page 2 पुला है, page 3 पर click किया, page 3 पुला है, यह देखिए, उसी settings के अदर, और सारे page, master page का automatic यह title पहुँच गया, और वही setting, जो आपने setting कर दी, वही setting आपकी यहाँ पर, तो इस type से, आप किसी भी master page को यहाँ से, क्या कर सकते हो, design कर सकते हो, अभी देखिए, इसकी core setting वगर आपको करनी ही, जैसे आपको एक की settings चेंज करनी ही पड़ेगी, तो सारी settings आपकी चेंज हो जाएगी, अब जैसे मालो आपको for example, आपको किसी setting चेंज नहीं करनी ही, आपको सिर्फ चेंज करनी, master page की, तो master page में आप पहले तो menu को right click करके menu का font बढ़ा दीजी, font size जो भी आपको बढ़ाना, तो हमने यहाँ से इसका पहले font बढ़ा दिया, to कर दिया, size आपको क्या करना, large, large कर दीजी, ठीक, उसकी आप चाहते हैं, उसका color वगरा change करना चाहते है, क्या क्या change करना चाहते है, color बगर, right click करें, property में जाए, किसी color बगरा आपको लेना, कुछ भी, तो आप यहाँ से क्या कर देजिए, स्रिफ source में जाएए, और यहाँ से आप color अपने हिसाब से लेए, जैसे आपको yellow करना है, यलो कर देजिए, आप इसका color change करना चाहते है, जो hiding है, तो आप इसका भी कर सकते है, font, h1, इसके अग्दा देजिए, font, color equal to, आप क्या चाहते है, clear, और यहाँ इसके अग्दा देजिए, font को, आप एक जगे सेटिंग चेंज करें, अब सारी सेटिंग्स आपक्टमेटिक चेंज हुआ है, रन करा के देख लीजी आप रही सेटिंग के नहीं, यह देखिए, yellow दिया, red दिया, यह देखिए, अब bold दिया, यह देखिए, जो भी सेटिंग्स आप लोगी है, यह मास्टर पेज का फैदा होता, कि एक जगे बना लो, इक पेज पे सेटिंग्स और सारे पेज आटिममेटिक उसी सेटिंग्स पर उसी स्ताईल में आपके पास आनों लगा, Շसे आपको markview देना नीचे 모양 चलाना, तो आपको सिर्फ यह देना बाकि सारे पेज आक्रमेटिक आपके उसको ले रहें जीसे आपमें यह तेमल कंटेंट यह वाला आपका content holder close हुआ table close हुए table close के बाद body body के बाहर आपको firm के बाद देना तो आपमें आपके आपके मार-q mark you आपको सिर्फ कहां दिया एक पेज़ को सारा मार्क पेज़ को आट्रमेटिक आपको मेलेगा देखिए आरा मार्क पेज़ को अपने हिसाब से आप जहां पेज़ करना है आप सेटिंग कर सकते हैं तो आज के लिए अपना टॉपिक था वत नहीं है नेस्ट क्लासेज में इसके आगया बन देखेंगे थैंक यू